दमन के शिकार हुए हैं पिछले तीस वर्षों में, उनका वकालत लेके आया हूं। और मैं ऐसे ही कोई बात नहीं रख रहा हूं, मेरा व्यक्तिगत किसी से कोई झगड़ा नहीं है, राजनीतिक जीवन में मैंने कभी किसी से झगड़ा नहीं किया है, मैंने किसी का बुरा नहीं किया है, लेकिन जो सच है। और bihar के मुख्यमंत्री बार बार एक बार हमेशा ये कहते हैं कि कानून का राज्य होना चाहिए। हमारा भी ऐसा मानना है कि कानून का राज्य होना चाहिए और इसलिए मैं आपके बीच में आया हूं कि सचमुच अगर संविधान पर भरोसा है और हम सब पर भरोसा है तो हम सब लोगों को, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा क्योंकि, लेकिन फिर भी संदर्भ आया था और जिस दौरान ये चर्चा हुआ उस समय एक प्रकार का उत्तेजना था। असत्य के बीच में बहुत सारे तथ्य ऐसे रखे गए जो कोई सुनने के लिए तैयार नहीं था और भावनाओं में बह करके कुछ ओपिनियन बनाया गया। इसलिए मैंने आठ दिन का समय दे दिया और मैंने कहा कि आठ दिन के बाद मैं तथ्य रखूंगा ताकि आप भी शांति से मेरी बात सुन सकें। जो सही हो, मैं अगर गलत हूं तो गलत ही होऊंगा। गलतियां तो सबसे होती है, लेकिन वैसी गलती जो आपराधिक रूप से हो, मैं नहीं समझता हूं कि मैं करने का कभी मैं उसकी ताकत रखता हूं या मैं उसकी उस तरह से हूं। बहुत सारे ऐसे तथ्य प्रकाश में आए हैं जिसका मैं आपके सामने लाना चाहूंगा। और मैं नहीं जानता हूं कि bihar की सरकार ने या देश की सरकार ने किसी पूर्व सांसद को कैसे ये अधिकार दिया कि वो bihar के कॉन्शियंस कीपर हो जाएं और इंस्पेक्टर हो जाएं, डीजी हो जाएं, क्या हो जाए नहीं जान जाएं। जगह जगह अस्पतालों में जाकर के सिर्फ बुराइयां ढूंढना, कमियां हो सकती हैं। देश भर में बहुत सारी स्थिति हैं, सब राज्य सरकारें लगी हुई हैं अपनी अपनी ताकत से, सब लोग लगे हैं। अगर कोई ये दावा करता है कि मैं ही लगा हूं तो ये अनुचित है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके बारे में हम जानते नहीं हैं। ऐसा क्यों है कि सिर्फ राजनेता ही दिख रहे हैं कि वो काम कर रहे हैं, बाकी सब लोग चुप हैं। जो पत्रकार, bihar ने तो जर्नलिस्ट को फ्रंटलाइन वर्कर्स का दर्जा दिया, जो पत्रकार इस समय हमें आके बाहर के वीसी पर देख रहे हैं, सब अपने अपने तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। देश की सरकार, भारत की सरकार, राज्य की सरकार, सभी लोग लगे हैं। ये आपातकाल की स्थिति है, स्वास्थ्य का आपातकाल है, हम सब लगे हैं। तो चलिए मैं आपको बताऊं कि जिस व्यक्ति के बारे में बात कर रहा हूं, लोग भूल चुके हैं। अपराधी अगर किसी मंदिर में बैठ जाए तो संत नहीं हो जाता। और यहां मैं उसी विषय को दोहराना चाहूंगा और मैं आपको शुरू करूंगा। हम और आप चुनाव लड़ते हैं, चुनाव में एफिडेविट देते हैं और वह सबसे सही माना जाता है। तो मैं ये एफिडेविट के बारे में बताना चाहूंगा कि हमारे मित्र का एक एफिडेविट था और ये एफिडेविट की प्रति है।
और उनके पृष्ठ हैं, ये पृष्ठ हैं 32 आपराधिक मुकदमे का जो उन्होंने स्वयं स्वीकारा है, लेकिन ये कॉन्शियंस कीपर हैं बिहार और देश के, इसके बारे में कोई नहीं पूछता है। और ऐसा ही अगर आप देखेंगे तो पन्ना खत्म हो गया है अपने बारे में हस्ताक्षर करके कि मैं कितने अपराधों से जुड़ा हूं। मैं भी राजनीतिक व्यक्ति हूं, मुझे भी खंगाल लीजिए, और मैं भी 30 साल से राजनीति में हूं। और मैं सिर्फ एक पन्ना दिखाना चाहूंगा मेरे एफिडेविट में, अभी तक खाली है। ईश्वर की, मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि अपने राजनीतिक जीवन में मुझे अपराध और अपराधी की श्रृंखला में ना जाना पड़े। ईश्वर मुझे ताकत दे कि ऐसे ताकतों के खिलाफ मैं लड़ता रहूं। मैं जानता हूं कि आ, अपराधी के खिलाफ तो कार्रवाई करना आसान होता है, लेकिन राजनीतिक अपराधी के खिलाफ कार्रवाई करना संभव नहीं होता है, क्योंकि उसके पास उसी ताकत का, राजनीतिक ताकत का संरक्षण मिलता है और उस राजनीतिक संरक्षण के सामने हम सब भी झुक जाते हैं, शासन भी कई बार झुक जाता है और दबदबे के साथ ताकत दिखा करके शासन के लोगों को भी झुकाने का प्रयास करता है ताकि आपराधिक पृष्ठभूमि समाप्त हो जाए। ये अपराध सामान्य नहीं है साहब। मैं नहीं बोलना चाहता था, मेरा कोई लेना देना नहीं। वो मधेपुरा की राजनीति करते हैं, मैं सारण का राजनीति करता हूं और मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगा सारण कमिश्नरी के लोगों को और उत्तर बिहार के लोगों को। हम अपराध की दुनिया से अलग हैं, शांति में हैं, हम ना कोई दंगा चाहते हैं और हमारे हर समाज के लोग सारण जिला में सुख सुख शांति से रहते हैं, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हों, कोई भी विधायक हो, आरजेडी का हो, कम्युनिस्ट का हो, कहीं का हो, हम सब चुनाव तक लड़ते हैं और चुनाव के बाद जाकर के हम सब लोग साथ मिलके विकास का काम करते हैं। और आज तक मेरे पॉलिटिकल लाइफ में मुझे आप सबको पता है कि मैं सारण का सांसद रहा हूँ, छपरा का सांसद रहा हूँ। मेरी लड़ाई बहुत ताकतवर लोगों से हुई है, लेकिन एक सीमा के नीचे मेरे जिला में कोई नहीं गया और मैं उन लोगों का नाम नहीं लेना चाहता हूं। मैं इतना ज़रूर कबूल करूंगा कि एक आपराधिक रूप से कभी किसी ने पॉलिटिक्स नहीं किया मेरे जिला में, और मैं उन लोगों का आभार व्यक्त करता हूं जो सीमा। तो ये चलिए आप इनका एक पृष्ठभूमि देखिए, और ये पत्रकारों के लिए है। जब आप ऐसे व्यक्तियों का 70 धाराएं हैं 31 केसेस में, और ये डकैती का है, राइटिंग का है, आर्म्स का है, थेफ्ट का है, कॉन्स्पिरेसी का है, क्रिमिनल इंटिमिडेशन का है, एबडक्शन का है, ब्राइबरी का है, पब्लिक ऑर्डर, शायद सीआरपीसी और आईपीसी का कोई धारा बचा नहीं है जो हमारे मित्र के नाम पर नहीं है, लेकिन सब लोग भूल गए हैं। और पिछले 30 साल में ये सभी कई केसेस चार्जशीट हो चुके हैं, कई के कॉग्निजेंस हो चुके हैं, कई पर अब भगवान जाने कैसे कोई। और मैंने खंगाल डाला पूरी दुनिया के राजनेताओं के इतिहास को, पूरी दुनिया में, और मैं ना Guinness book of world record में, न लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में, कोई भी दुनिया का ऐसा पॉलिटिशियन नहीं होगा जिसकी ये आपराधिक भूमि हो, आपराधिक बैकग्राउंड। मुझे बहुत खराब लगता है, उनके ही परिवार हैं, बच्चे हैं मुझे, लेकिन मैं, मैंने उनको बुलाया नहीं था अपने यहाँ, मैंने उनको नहीं कहा था कि मेरे यहाँ आकर के कीजिए, मैंने कोई गलती नहीं की थी उस विषय पर भी, और मैं अपोलोजेटिक नहीं हूँ, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि मैंने तो इतना आपराधिक मामला, कोई भी धारा नहीं बचा है अगर ध्यान से देखेंगे, और वो सब छिपा हुआ है, कोई जानता नहीं है। केसों का धारा अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, कोई धारा ऐसा नहीं बचा है। नया सीआरपीसी और नया आईपीसी लिखना पड़ेगा किसी व्यक्ति के पृष्ठभूमि को बताने के लिए कि आखिर ये व्यक्ति है कौन और क्यों छिपा हुआ है इस प्रकार से, और क्यों छिपा रखा है लोगों ने, और क्यों इसकी चर्चा नहीं करते हैं। मैं अगर अपराध करूं तो रात भर, रात भर हम लोग जग नहीं, सो नहीं पाते हैं। और इस प्रकार का, और इसमें कितने लोगों का दमन हुआ, कितना, मैं ये नहीं जाऊंगा, इसको मैं भी छोड़ देता हूं, क्योंकि इसके बाद के अगर तथ्य मैं आपके पास लाऊं तो आप दंग हो जाएंगे। आगे का इंतजार कीजिए, हम सब लेके आएंगे, क्योंकि मैं जानता हूं कि किसी राजनीतिक अपराधी से लड़ना कितना कठिन होता है। आपके ऊपर भी हो सकता है, आपके परिवार के ऊपर भी खतरा हो सकता है, मित्रों पर हो सकता है, पत्रकारों पर हो सकता है। लेकिन एक और बात है जो छिपाया गया है। 2014 में आप लोकसभा का चुनाव लड़े, जीत गए, लेकिन उस समय आपने 19 केसेस छिपा के रखे थे, 17, 18, 19, 25, अनुसंधान का क्रम जारी है। और आपने एफिडेविट में गलत दिया था। उस समय अगर आपके इस खिलाफ कोई न्यायालय में जाता तो शायद, लेकिन ये जांच का विषय है, इस पर मैं टिप्पणी, लेकिन आपने सत्यों को छिपाया था। तो मोटे तौर से आपके ऊपर अभी तक मधेपुरा में 6, पूर्णिया में 11, पटना में 29, जो स्पेशल कोर्ट में जो केसेस भेजे गए हैं 29, दरभंगा में 1, गाजीपुर उत्तर प्रदेश में 1, सहरसा में 2। पता नहीं सरकार, उस समय तो सबकी सरकार थी, आज की सरकार nitish kumar जी की सरकार नहीं थी, सुशील मोदी जी नहीं थे, तारकिशोर प्रसाद नहीं थे, सबकी सरकार थी। और ये 1990 के बाद से, और मैं बताना चाहूँगा कि जब जब आप सांसद बने, मैं भी उसी वर्ष उस विधानसभा में जीत के आया था 27 साल की उम्र में। मैंने कभी आपसे आ, किसी प्रकार का व्यवहार नहीं किया। आप राजनीति कर रहे थे, करें, सरकार का काम है देखना, लेकिन आपने आके एक ऐसा आरोप लगाया जो मेरे मन को झंझोड़ दिया। मुझे मन नहीं, मेरे मन को नहीं झंझोड़ा, मेरे पूरे मेरे पूरे पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी में एक आपने ऐसा शब्द डाल दिया जो शायद मैं कतई स्वीकार नहीं कर सकता था। मजबूरी में ये मैं Press Conference कर रहा हूं कि तथ्य, और ये bharity janta party का नहीं है, Rajiv Pratap Rudy का, और ताकि ये रिकॉर्ड पर रहे, कभी भी इस लिंक को उठा के कोई देख सकता है। मैं इसके बाद जाना चाहूंगा, आप, आप बहुत अच्छे आदमी हैं, आप मोरल कीपर है, कॉन्शियंस कीपर हैं। तो एक वीडियो आपको दिखाना चाहूंगा। इसके बाद जो है आ, अब बी नाइन तक तो दिखा दिया। आप गालियां निकालते हैं, आप किसको छोड़ते हैं, सब खराब है। मैं ये पूरा डॉक्यूमेंटेड है।
किसी को आपने नहीं छोड़ा है सरकार में, सरकार के बाहर में। मैं नहीं बोलना चाहूंगा किसका, ये पूरा पृष्ठ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, bihar के मुख्यमंत्री सड़क पर ला देंगे, दिखा देंगे डॉक्टरों के बारे में। कोई ऐसा आदमी नहीं बचा है धरती का जिसको आपने अपमानित नहीं किया है, रंजिश नहीं किया। और आप, आप, आप संत हैं और बाकी सब अपराधी हैं। पूरे भारतवर्ष के नेता अपराधी हैं, भारत के स्वास्थ्य मंत्री अपराधी हैं, गृह मंत्री के बारे में आपने बोला और कहा कि इसे आ, जेल भेज देना चाहिए, अपराध करना चाहिए, इसका हम अंतिम संस्कार करेंगे। आपने ऐसी सी बातें कही, किसी ने प्रतिकार नहीं किया, हमने भी नहीं किया। लेकिन कहीं ना कहीं तो किसी को जवाब देना था कि आपका ये नहीं चलेगा। ये, ये, ये पूरा डॉक्यूमेंट है, आप उनके फेसबुक पर जाके देखिए कि देश आपको अच्छा लगता होगा, लेकिन जिन लोगों ने इनको एक चित्रण किया उनके बारे में बता चाहूँ। अब इसके बाद मैं एक दो बस छोटा, एक छोटा सा विजुअल देना चाहूंगा जो इनके बारे में मैंने नहीं कहा। डेनमार्क में, डेनमार्क में, आ, डेनमार्क में किसी ने जाने के बाद, ये गलत हो सकता है, लेकिन मैं नहीं जानता हूं कि अर्नब गोस्वामी इतना बड़ा गलती क्यों करेंगे। आप देख ले इसको, तीस सेकंड का है, सिर्फ याद कराने के लिए कि ऐसे भी लोग हमारे राजनीतिक जीवन में हमारे सलाहकार हैं और हमें कॉन्शियस कीपर, हमें, हमें, हमें गाइड करते हैं पॉलिटिक्स के बारे में, राज्य शासन को, मुख्यमंत्री को। ये आप सुन लीजिए, दस सेकंड का है। उसके बाद
In a member of parliament, in the back seat of an MP's car surrounded by Indian security men. Name the member of parliament.
Right. When I arrived at Delhi airport, I was uh, received in the MP's uh, personal car and put in the back seat and driven to his official residence within the sight of the presidential, uh, the, resi- the president's residential dome. And at that, at his home, at Pappu Yadav's home, and arranged for the transport by train that evening from Delhi to a very small train station that I couldn't see because I was packed in blankets. Uh, there, uh, another diplomatic, or what should I say, official car was waiting, plus two other cars with uh, AK-47 guards, who uh, then drove me directly from the platform of the station over the border into Nepal and dropped me at the bus depot on the Nepali side, from where I uh, escaped back to Denmark.
वह ये पुरलिया किम डेवी हैं जो अभी डेनमार्क में हैं, सही है, सीबीआई जांच अभी तक कर रही है। पुरलिया, क्षमा कीजिए, मैं क्यों लाता, मैं क्यों, मेरे, मेरा क्या लेना देना है, सरकार देखेगी। लेकिन, लेकिन अगर आप एक सीमा से पार करके लोकतंत्र को अपने हाथ में ले तो एक है। अजीत सरकार हमारे साथ विधायक थे, और उस केस में अजीत सरकार की हत्या हुई। लोग भूल गए हैं, अजीत सरकार उस समय विधायक थे और सुप्रीम कोर्ट में हाई आप वर्षों तक वर्षों तक आप जेल में रहे, आपको कोर्ट ने कन्विक्ट किया और पटना हाई कोर्ट से आपकी रिहाई हुई। लेकिन सच्चाई ये है कि रिहाई के बाद भी आज आपका मामला सुप्रीम कोर्ट में सीबीआई ने पिटीशन किया। आप पाँच साल तक सांसद रहे, आपने इसको, मैं नहीं कहूँगा, सुप्रीम कोर्ट जानता है और सुप्रीम कोर्ट और देश का कोर्ट सब कुछ देखता है, सब कुछ जानता है। अगर आप इन सब चीज़ों को छिपाने के लिए करें, मेरा कोई लेना देना, आप बरी हो जाएं, आप दोषमुक्त कहलाएं, लेकिन अजीत सरकार की हत्या के बाद उस विधानसभा में हम लोग भी बैठे थे, हम जानते हैं, कम्युनिस्ट के नेता थे। आज कम्युनिस्ट के लोग इनका समर्थन कर रहे हैं। अजीत सरकार की बात को भूत कर भूल करके, क्षमा कीजिए, मुझे दुख होता है, वो हमसे बहुत वरिष्ठ थे और मैं तो सत्ताईस साल का था, लेकिन इसे भूलना अगर आप चाहते हैं कि ये गलत है तो आप भूल जाएं। अब छोड़िए इनकी बात, मैंने सिर्फ ये अभी फ्लैग किया है। तथ्यों का जाल इतना लंबा चौड़ा है और ये उन लोगों को बताने के लिए जो इस लड़ाई को लड़ रहे हैं, आप हिम्मत मत हारिए। अब Rajiv Pratap Rudy व्यक्तिगत तौर से आपके साथ खड़ा है। आठ आठ साल से बयान ना कराना, केस को दबा के रखना, ट्रायल को रोक के रखना, ट्रायल नहीं स्पीडी कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी ट्रायल्स ना होना। और आपने कहा कि मैंने जेल भेज दिया, मैं क्यों जेल भेजने जाऊंगा, मैं कौन होता हूं जेल भेजने वाला। आपके खिलाफ वारंट था, ये वारंट निकला हुआ था आपके खिलाफ आ, मार्च के माह में, ये वारंट था। मार्च में तो घटना नहीं घटी, मैं तो आपका कुछ नहीं हूं। अगर मार्च के महीना में ये जुडिशियल मजिस्ट्रेट का ये अगर नीचे ये ये देखिए 22 मार्च 2022 का 21 का है ये additional chief judicial magistrate Madhepura. मेरा कोई लेना देना नहीं, मेरे मित्र नहीं है, कोर्ट का संज्ञान लिया, गलती से ये लगता निकल गया है क्योंकि इस तरह की केसेस 20-20 साल से आपने दबा के रखा है। मुझे विश्वास है कि न्यायालय अपना कार्य करेगा और बहादुरी के साथ सरकार ऐसे तथ्यों को प्रकाश में लाएगी और उनका न्याय जो वर्षों से नहीं मिला है उनको मिलना चाहिए। मैं बहुत भारी और दुखी मन से इन विषयों को रख रहा हूं। मेरा ये काम नहीं है, मैं कोई विसिल ब्लोअर नहीं हूं, मैं कोई रॉबिन हुड नहीं हूं, मैंने राजनीति कभी इस प्रकार से नहीं किया है। और मेरा आपके प्रति संवेदना भी है क्योंकि आप बीमार हैं, मुझे दुख है इन सब बातों को रख के, क्योंकि दिन प्रतिदिन सोशल मीडिया पर मुझे जिस प्रकार से आप ट्रॉल कर रहे थे तथ्यों के अभाव में। अब मैं अपने जीवन के प्रयासों के बारे में कहूंगा। मैं कोई सरकारी कर्मचारी नहीं हूं, एक जनप्रतिनिधि हूं और जो विषय आया है उसके बारे में बता करके मैं अपनी प्रेस वार्ता समाप्त करूंगा। और मैं कोई महिंद्रा का डीलर नहीं हूं, मेरे पास कोई शोरूम नहीं है, मेरे पास कोई एजेंसी नहीं है, मैं ambulance का एजेंसी नहीं चलाता हूं। मैं वर्षों से जब मैं हारता हूं जीतता हूं, मैं कुछ काम लेके अपने क्षेत्र में चलता हूं एक्सपेरिमेंट में, क्योंकि जहां सरकार नहीं कामयाब होती है मैं सरकार के एक्टिविटी को सप्लीमेंट करता हूं। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि भारत में अगर सबसे बड़ा संगठित और व्यवस्थित ambulance नेटवर्क अगर कहिए है तो Rajiv Pratap Rudy ने उसे संचालित किया है।
कमियां हो सकती हैं, थोड़े कम हो सकता है, कम मरीज पहुंच सकते हैं, लेकिन 24 घंटे का ये काम जारी होता है। मैं आपको कुछ दिखाऊंगा और इसके बाद स्वयं आप तय कर लीजिएगा कि मैं कितना बड़ा गलत काम करता था। आ, पहले तो कहा गया कि ये ambulance मेरे घर में लगा है। मैं लोगों को बताना चाहूँगा कि पटना जाने के बाद ये मेरा घर है। वैसे इस घर को नक्सलियों ने उड़ाने का कोशिश किया, ये पुराना घर है, 100 साल पुराना, और मैं यही रहता हूँ। पीछे भी एक घर है, आगे भी है, और ये मेरा घर है और मैं यहीं रहता हूँ। जब मैं गांव में जाता हूँ, मैं अपने संसदीय क्षेत्र में ही रहता हूँ, ये मेरा घर है। तो ये बहुत पुराना घर है और यहाँ कहीं ambulance नहीं है। उन्होंने बार बार कहा कि उनके घर में ambulance चुरा के छुपा के रखा गया था। अब आप आइए जहाँ ambulance खड़े थे, उस तस्वीर को देखिए। और ये है एक बहुत ही आधुनिक सामुदायिक केंद्र जिस पर भी आरोप लगाए गए और ये कहा गया। अब आप देखिए सामुदायिक केंद्र को, जहां कुछ संचालन के दृष्टिकोण से यहाँ पर बहुत प्रकार का ट्रेनिंग होता है, बहुत प्रकार का काम होता है लोगों के बीच में। और मुझे लगता है कि एक सबसे अच्छा कम्युनिटी सेंटर जहाँ हर प्रकार का काम चलता है, आयुष्मान के कार्ड बनते हैं, लोगों गरीबों को मदद होता है और आगे भी कई योजनाएं हैं, ये है। और इस स्थान को उसने, और इसमें दीवार भी नहीं है कहीं, चहरदीवारी भी नहीं है। ambulance को अगर छिपा के रखना है तो चहरदीवारी में बंद करके रखना होता है। यहाँ कहीं भी चहरदीवारी नहीं है, यहाँ कुछ नहीं है, आप सीधे जा सकते हैं। तो कोई भी आदमी किसी के हाथे में, प्रांगण में घुस जाए। अब हम लोग आगे चलते हैं कि ये था ये समुदाय केंद्र। जो जानते हैं सारण को, वो जानते हैं मैं किस प्रकार से। ये जमीन के बारे में कहा गया, ये जमीन जहां सामुदायिक भवन में 9 करोड़ रुपया, भगवान जाने कहां से 9 करोड़ का फिगर आ गया इनके पास। करोड़ों से नीचे तो बात ही नहीं करते हैं ये। ये तो सरकार के नाम से पंजीकृत जमीन है और मैं आ, ये सब सरकार के नाम से, राज्यपाल के, बार बार कहा मेरे परिवार के लोगों का, ये सब सब देख सकते हैं, ये सब सरकार के नाम से पंजीकृत जमीन है। ये पूरा का पूरा एफिडेविट जमीन सरकार के नाम से निबंधित है और एक एक पैसा सरकार का है, संपत्ति सरकार की है। कहा मेरी निजी संपत्ति है। चलिए पॉलिटिक्स में इस प्रकार के आरोप लगते हैं, मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन सच बोलना चाहिए और किसी विषय को जलाने के लिए, किसी को भड़काने के लिए आप ले। आपने कहा ambulance छिपा के रखा था, मैंने कुछ नहीं छिपा के रखा था। और ये भी बताना चाहूँगा कि जो 2019 में मैं ये ambulance का काम कोई कोविड में नहीं कर रहा हूँ, मैं ambulance का काम पिछले 10 वर्षों से कर रहा हूँ, लगातार कर रहा हूँ, लोगों तक पहुँचा रहा हूँ, उसमें सुधार कर रहा हूँ। और आ, ये एक व्यवस्था के तहत है।